मद्द प्रदेश के रिवा के रहने वाले 14 महिने के लिटिल गूगल बॉय को वर्ड बुक आप रिकॉर्ड्स में जगह मिली है उसकी मेमोरी इतनी सार्प है कि जिस चीज को वे एक बार देख सुन लेता है उसे नहीं भोलता SSC का तेज दिमाग को देखते हुए सुरुवाती दोर में दुनिया भर के देशों का जंडा दिखा कर माता पिता ने सवाल जबाब की तो उसने तुरंत ही सटीक जबाब दे दिये पुर्गेरिया इंडोनेशिया बेरी कॉर्ड दक्र आस्ट्रेलिया आस्ट्रेलिया पचीज फरवरी 2022 को ऑनलाइन हुए टेस्ट में 26 देशों के निशनल फ्रैक को याद करने के लिए एससी का नाम वर्ड बुकाप रिकार्ड में दर्ज किया गया है इसके लिए लेंदन के संस्था ने उससे सर्टिफिकेट भी जारी किया है टीम ने आठ अप्रैल को सबसे कम उम्र में 26 देशों के जंडे पहचानने के लिए सस्की मिस्त्रा को यह संवान दिया है बता दें एससी के पिता संजै मिस्त्रा मोटायर रीवा जिल्य के गुर्ट तैसी लंतरगत अमिलिहा गाउं तमारा देश के रहने वाले हैं संजै मिस्त्रा मोarp धिनियस मिश्त्रा दुवारी हैру सिकंड्री स्गोल तो हमने ऐसे ही देखने के लिए कि देखते हैं यह कर पाता है तो हमने कुछ जंडे उसके सामने रखें राश्ट्री भजड थे उन देशों के और उससे पूछना शुरूओ जैसे हमारी बादें समझ पा रहा है और हम जो बता वा रहे हैं वह चीज़े उसको अधरा और इस तरीके से रहते हैं उनके दो बेटे हैं बड़ा बेटा पांच साल का वा छोटा बेटा चौदा महीने का है एससी का जन 25 दिजंबर 2020 को हुआ ऑनलाइन वीडियो में अदभूत मेमोरी देखकर वर्ड बुक आफ रिकॉर्ड भी है रान है एससी के मा सिवानी मिस्टा ने कानफूर उनिवर्सिटी से लौगी पढ़ाई की है उन्होंने बताया कि एससी चार से आठ महीने के बीच फूल और चित्र देखकर पहचान करने लगा था फिर उसे हर दिन कई तरह के फूलों की पहचान कराने शुरू की फ्लैस कार्ड की माध्यां से माने एससी को अलग-अलग देशों के जंडे की पहचान कराने शुरू की सबसे छोटे बच्चे का सबसे बड़ा रिकॉर्ड संजय मिस्रा का कहना है कि बॉल्ड बुक आफ रिकॉर्ड लंदन की टीम ने बताया कि शसी मिस्रा सबसे छोटा बच्चा है लेकिन उसका रिकॉर्ड सबसे बड़ा है इन्हीं बातों को देखकर बॉल्ड बुक आफ रिकॉर्ड की टीम है करान है उनके पास अभी 14 महिने के बच्चे का कोई रिकार्ड नहीं था हमने टीम को 26 देशों के जंडे का ही वीडियो भेजा था वीरे रिपोर्ट दाखबर दान्यों कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है सबकी ब्लेसिंग्स मिल रही है इससे बड़ी चीज क्या हो सकत कि यह बहुत खुश हुई है सच्वी के लिए ऐसे तो कोई special preparation उनके लिए हमने नहीं की तेकिन हाँ जब हमने देखा कि वह चीजों को बहुत जल्दी ग्रैब कर लेते हैं तो हमने इसको एक चैनलाइज बही लिए